नमस्कार, जय हिंद साथियों। अगर आप सेना रैली भर्ती परीक्षा, सेना रैली भर्ती, airforce enrollment और रिजल्ट के अगर इंतज़ार में हैं तो समय रहते संभल जाइए। जी हाँ, समय रहते संभलने का इसलिए बोल रहा हूँ कि आखिरकार आप इस इंतज़ार की समय सीमा को कब तक अपने सर पे सवार रख के घूमोगे? आखिरकार इंतज़ार की तिथियाँ कब तक समाप्त होगी? युवाओं में ही सबसे बड़ी कमी है। आप ज़रूर मेरे से निराश हो सकते हैं, मेरी बातों से नाराज़ हो सकते हैं, लेकिन ये परम सत्य है। आखिरकार सबसे बड़ी कमी उन लोगों की नहीं है जिन लोगों को आप दोष देते हैं। सबसे बड़ी कमी है आपकी, जो कहीं ना कहीं आप एकता की एक रूपरेखा नहीं रखते हैं। अभी देश में कई आंदोलन हो चुके हैं, लेकिन इस बार का जो आंदोलन है वो एक अलग लहजे में होने वाला है। आपके तमाम सॉल्यूशंस के, आपकी जो तमाम प्रॉब्लम्स थी उसको एक सॉल्यूशन में दायरे में लाने के पश्चात इस आंदोलन का आह्वान किया गया है। तमाम देश में गांव से लेके शहर तक, शहर से लेके बड़ी बड़ी सिटियों तक अगर इस आंदोलन को अगर सही तरीके से अगर देखा जाए तो इसका कहीं ना कहीं एक इफेक्ट पड़ सकता है। इसमें एक सामान्य से सामान्य युवा विदाउट एनी फाइनेंशियली कंडीशंस के आधार पे अपनी भूमिका निभा सकता है। मैंने पीछे एक वीडियो में आपको बताया था कि क्या हरियाणा, राजस्थान, पंजाब में ही सेना रैली भर्तियां होगी। उसके पश्चात कई सारे साथी इसको लेके जागरूक हुए और उन्होंने कहीं ना कहीं अपनी भूमिका दिखानी भी शुरू की। उनके लिए उनका दिल से आभार प्रकट करते हैं हम। वहीं दूसरी ओर आपको पता है कि आज ही एक खबर आई कि आर्मी एग्ज़ाम रद्द हो सकता है। हमने इसकी पुष्टि भी नहीं की और साथ साथ हमने इसका अंदेशा इसलिए जताया है क्योंकि होने को कुछ भी हो सकता है, लेकिन अभी इसके ऊपर किसी भी प्रकार की जब तक ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आती तब तक इसके ऊपर यकीन करना या इसके ऊपर चर्चा करना ही एक मूर्खता का विषय होगा। सो आप पॉजिटिव रह के, लेकिन जो देश में एक अलग समय सीमा जो देश मांगता है उसके ऊपर ज़रूर अपना जो भी दायित्व हो उसको पूर्ण कीजिए। 8 मई देश को सबसे बड़ी डेट दी गई है भारत बंद को लेके। अगर इसके ऊपर किसी भी प्रकार की आप चर्चा करते हैं तो शायद ये फिजूल की बातें होगी। हाँ, अपने सुझाव ज़रूर भेजें, आपके सुझावों को ज़रूर आगे रख के कोशिश करेंगे। एक बंदा अकेला कोई भी कोशिश नहीं कर सकता। क्या एक राजस्थान में बैठा हुआ कैंडिडेट वहाँ जो साउथ इंडिया है, क्या वहाँ जाके इसके लिए कुछ कर सकता है? नहीं। वहाँ के युवा इसमें अगर किसी भी प्रकार का सुझाव भेजते हैं तो ज़रूर उसके ऊपर अमल किया जा सकता है। आपको कई जगह ऐसा भी सुनने मिल, मिल रहा है कि 40 से 45 दिन या 15 दिन या 20 दिन या एग्ज़ाम को लेकर दस्तावेजों की प्रक्रियाएं हो रही है। जी जनाब, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। अगर हो रहा है तो फिर ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने क्यों नहीं आ रहे हैं? आखिरकार फेक नोटिफिकेशन कैसे सामने आ रहे हैं? अगर ऐसी प्रक्रियाएं चल रही है तो इसको लेकर किसी न किसी प्रकार की जानकारी साझा करने में आखिरकार दिक्कत कहाँ आ रही है?
अगर अपने हक की लड़ाई लड़नी है तो ज़रूर मजबूती से इसकी पैरवी कीजिए। हमारी बातें कई बार कई युवाओं को खटक जाती है, लेकिन मैं आपको फिर कहता हूं कि अकेला राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश संघर्ष की राह तय नहीं कर सकता। इसके लिए देश के तमाम युवाओं को आगे आना होगा और अपने जितना भी योगदान है वो देना होगा। इस वीडियो के माध्यम से कुछ टॉपिक्स के ऊपर बात करते हैं जो लगातार आपके आ रहे हैं। सबसे पहला टॉपिक्स है कि सर इस आंदोलन में अगर हम बिहार से हैं, अगर हम झारखंड से हैं, हमारे यहाँ अकेडमी अब कम है, कैसे इसको हम मैनेज करें। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्या आपने अभी तक विगत दो साल में किसी विधायक या सांसद के घर गए हैं आप? अगर आंदोलन में अगर आपके वहाँ अकेडमी नहीं है तो आप अपने बच्चों का एक ग्रुप बनाइए, शांतिपूर्ण तरीके से लाइक जो भी है वो कीजिए। पंद्रह कैंडिडेट मिलके व्यापार मंडल के साथ मीटिंग कीजिए। किसी ने की नहीं, सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब के ऊपर आके कमेंट सेक्शन में आएंगे और वहाँ सर हम ये वो। मैं बिल्कुल आपकी पीड़ा को समझ सकता हूँ, लेकिन ज़रूरी है कि खुद को आगे आना पड़ेगा। क्या आप खुद उस एग्ज़ाम देने के लिए लायक नहीं है? क्या आपकी जगह एग्ज़ाम देने वहाँ कोई डिफेंस संचालक होगा तभी वो एग्ज़ाम कंडक्ट होगा? इसलिए सबसे पहले इस बिंदु के ऊपर ध्यान दे लीजिए कि इस आंदोलन का सामान्य कार्यकर्ता और बड़े से बड़ा लीडर एक ही रूपरेखा में है और ये बात तमाम तरीके की समिति की ओर से स्पष्ट कर दी गई है कि देश का युवा ही इस आंदोलन का लीडर है। स्थान राजस्थान के जयपुर में एक बड़ी मीटिंग पाँच मई को रखी गई है, जिसमें देश के तकरीबन तीन सौ से ज़्यादा पदाधिकारी, डिफेंस संचालक, डिफेंस एक्सपर्ट्स और कई सारी संस्थाओं को चलाने वाले वहां आ रहे हैं। इसका मतलब तीन सौ युवा अगर आते हैं, अगर एक स्टेट से तकरीबन पंद्रह बीस कैंडिडेट वहां पहुंचेंगे और कहीं ना कहीं इसमें आपको अपना अहम रोल रखना है। और जो साथी ये बातें कर रहे हैं कि इसमें भी दो ग्रुप हो सकते हैं, देखिए प्रयास करना आप और हमारा हाथ है। अगर प्रयास भी नहीं करोगे तो आपका ज़मीर भी आपको शर्मिंदगी महसूस करवाएगा। इसलिए प्रयास निरंतर कीजिए। रिजल्ट क्या रहता है उसके ऊपर यकीन ना करें, प्रयास करोगे तो रिजल्ट बेहतर ही रहेगा। और अगर अभी भी आपको अपनी नींद पे यकीन है तो बेशक आप उस रास्ते को भी चुन सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि देश का युवा ज़रूर अपने हकों की लड़ाई के लिए आगे आएगा और सरकार के समक्ष अपनी मांगों को एक बार फिर से मनवाने के लिए जितना भी उनके इरादे हैं उनको एक तेज़ दिखाते हुए सरकार के सामने फिर से अपने इरादों की पैरवी करेंगे, अपने हकों की लड़ाई की पैरवी करेंगे, अपने हकों को पाने के लिए जो जो उनको संवैधानिक मूल्य, सांस्कृतिक मूल्यों के आधार पर जो अधिकार प्रदत्त हैं उन अधिकारों की पालना करते हुए ज़रूर अपने हकों की लड़ाई लड़ेंगे। इस वीडियो से रिलेटिव किसी भी प्रकार के सुझाव हो AD Army Point परिवार को ज़रूर भेजें। आंदोलन के लीडर आप हो, कुछ करना है वो आप करोगे। हम एक आपकी जो भी मुहिम है एज ए डिफेंस मीडिया के माध्यम से आपकी आप बातें आगे रखने का प्रयास कर सकते हैं। आप देख रहे थे AD Army Point. इस वीडियो से रिलेटिव किसी भी प्रकार के सुझाव हो कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम हैंडल या मेल के माध्यम से अवगत करवाएं।
आंदोलन में अगर आप एज ए स्टूडेंट हो तो भी आप जयपुर की उस मीटिंग में आ सकते हैं। उस जयपुर की मीटिंग में तमाम लोगों का स्वागत है। समिति ने बताया है कि इसमें देश के तमाम राज्यों से लोग आएंगे और वो कहीं ना कहीं इस आंदोलन को एक अलग रूपरेखा प्रदान करेंगे। वहीं राजस्थान राज्य में इसको आने वाले दिनों में एक अच्छी और एक तरीके से इसको और तेज़ तरार रूप में इस आंदोलन को देखने को मिल सकता है। धन्यवाद। आप देख रहे थे army point. अपने मेजबान धनेश को दे दीजिए इजाज़त। मिलेंगे एक और ताज़ा सटीक विश्लेषण भरी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।